स्टूडेंट, आज हम BA part third sociology paper second social anthropology सामाजिक मानवशास्त्र के अंतर्गत ऑब्जेक्टिव ऑफ मैरिज विवाह के उद्देश्य पे चर्चा करेंगे। इसके पहले वाले लेक्चर में विवाह की उत्पत्ति एवं विवाह का अर्थ, सामाजिक मानवशास्त्री और समाजशास्त्रियों के दृष्टिकोण में विवाह का अर्थ क्या है उसको हमने पिछले वीडियो में परिभाषित किया, जिसके अंतर्गत मेलिनोस्की, मदन मजुमदार, मर्डोक आदि के विचारों के बारे में किया। आज के इस वीडियो में विवाह एक सामाजिक संस्था है और विवाह का एक सामाजिक संरचना में महत्वपूर्ण योगदान है। तो विवाह के जो विवाह एक सामाजिक संस्था है, इसके क्या उद्देश्य हैं समाज में, उसके बारे में स्टडी करेंगे। तो गिलिन एवं गिलिन ने विवाह के पांच उद्देश्य बताए। मदन एंड मजुमदार ने विवाह के चार उद्देश्य बताए, जबकि हिंदू धर्म में विवाह के तीन उद्देश्य हैं, धर्म, प्रजा और रति। मुस्लिम धर्म में विवाह के दो उद्देश्य माने जाते हैं, यौन संबंध और संतानोत्पत्ति करना। विभिन्न समाजशास्त्रियों द्वारा बताए गए विवाह के उद्देश्यों में समानता है, जबकि अंतर मात्र दृष्टिकोण अथवा महत्व का है। तो सामान्य तौर पर समाज में विवाह के निम्नलिखित या निम्न प्रकार के उद्देश्य हैं, जिसमें पहला है mutual affection, love and companionship, अर्थात पारस्परिक लगाव, प्यार एवं साथीपन। स्त्री एवं पुरुष स्वाभाविक रूप से भिन्न है या प्राकृतिक रूप से भिन्न है। इस भिन्नता के कारण इनमें एक दूसरे के प्रति आकर्षण रहता है। यौन इच्छा इस पारस्परिक आकर्षण का एक महत्वपूर्ण कारण हो सकता है। पत्नी अपने पत, होने वाले पति से प्यार, सुरक्षा, संरक्षण एवं शांति की अपेक्षा रखती है, तो पति पत्नी से स्नेह, कोमलता एवं विश्वासपूर्ण समर्पण की अपेक्षा रखता है। प्रत्येक व्यक्ति में ये स्वाभाविक इच्छा रहती है, नेचुरल इंस्टिंक्ट है कि विपरीत लिंग का व्यक्ति अपने उसके साथ रहे, उससे उसकी मित्रता हो। इन सभी कारणों से विवाह संस्था का की उत्पत्ति हुई है, ऐसा समाजशास्त्री और मानवशास्त्री का विचार है। दूसरा उद्देश्य है यौन आवश्यकताओं की पूर्ति, ग्रेटिफिकेशन ऑफ सेक्स नेसेसिटी। प्रत्येक मनुष्य, चाहे वह पुरुष प्रत्येक मानव, चाहे वो पुरुष या स्त्री, यौन संबंधों की इच्छा विद्यमान रहती है। समुदाय या समाज के यौन जीवन का नियमन करना विवाह का एक मुख्य उद्देश्य है। स्वस्थ एवं सामान्य जीवन के लिए यौन आवश्यकताओं की पूर्ति करना जरूरी है। केवल विवाह ही एक ऐसी संस्था है जिसके द्वारा वैध यौन संबंधों की स्थापना की जा सकती है। अतः वैध यौन आवश्यकताओं की पूर्ति करना विवाह का एक मुख्य उद्देश्य है। तीसरा है संतानोत्पत्ति करना, प्रोक्रिएशन। परिवार की स्थापना विवाह संस्था का मुख्य उद्देश्य है। विवाह संतानोत्पत्ति की वैध बनाता है। विवाह से पूर्व या अवैध संतानों को समाज में स्वीकृति प्राप्त नहीं होती है या मान्यता प्राप्त नहीं होती है। विवाह के बाद पति पत्नी की इच्छा होती है कि उनके परिवार वंश में वृद्धि हो, इस उद्देश्य से वे संतान उत्पन्न उत्पन्न करते हैं। इसके अतिरिक्त मानव जाति की निरंतरता संतानोत्पत्ति के द्वारा ही बनती रहती है। चौथा उद्देश्य है नर्चर ऑफ चिल्ड्रेन, अर्थात बच्चों का पालन पोषण करना। विवाह का एक उद्देश्य बच्चों का पालन पोषण करना एवं उनका समाजीकरण करना, सोशलाइजेशन करना है। अधिकांश समाजों में विवाह का उद्देश्य केवल यौन संबंध स्थापित करना ही नहीं, बल्कि उत्पन्न बच्चों का उचित पालन पोषण करना, उनकी शिक्षा दीक्षा करना और उनका समाजीकरण करके उसको समाज के लिए एक अच्छा नागरिक बनाना। अधिकांश व्यक्ति चाहते हैं कि वृद्धावस्था में जब वह अशक्त हो, असहाय हो, लाचार हो, तो उसकी देखरेख का सारा भार उसके बच्चों पे हो, उसके परिवार पे हो। हिंदू धर्म में तो वंश परंपरा को बनाए रखने के लिए बच्चों का विभिन्न संस्कारों से पालन पोषण किया जाता है। उचित पालन पोषण के अभाव में बच्चे गलत समाज के गलत रास्ते में चले जाते हैं और समाज के लिए वे एक विघटनकारी तत्व बन जाते हैं। आर्थिक सहयोग अर्थात इकोनॉमिक कोऑपरेशन, प्रत्येक समाज में विवाहित पति पत्नी में आर्थिक सहयोग पाया जाता है। प्रत्येक समाज में लिंग पर आधारित श्रम विभाजन पाया जाता है, डिवीजन ऑफ लेबर, कि ये पुरुष के कार्य हैं और ये स्त्री के कार्य हैं। इस प्रकार से समाज में श्रम विभाजन पाया जाता है, जिससे समाज के विभिन्न कार्यों की पूर्ति होती है। लिंग पर आधारित श्रम विभाजन के कारण पुरुष घर से बाहर रहकर कठोर कार्य करते हैं, धन कमाते हैं, जिससे परिवार का एवं बच्चों का पालन पोषण और भरण पोषण होता है। स्त्रियां घर के अंदर रहकर विविध विभिन्न प्रकार के पारिवारिक कार्य करती है, जिससे घर भली भांति से संचालन होता है या घर का कार्य चलता है। इस प्रकार पति पत्नी के मध्य आर्थिक सहयोग से परिवार रूपी संस्था सुचारू रूप से चलती है तथा परिवार अपने उद्देश्य एवं आवश्यकताओं को पूर्ण करता है।
नेक्स्ट है फुलफिलमेंट ऑफ रिलीजियस एम, धार्मिक उद्देश्यों की पूर्ति करना। हिंदू धर्म में तो विवाह को एक धार्मिक संस्कार माना गया है और हिंदू धर्म में व्यक्ति विवाह करके मोक्ष की प्राप्ति कर सकता है तथा पितृ ऋण, ऋषि ऋण और निरी ऋण, अतिथि ऋण आदि से मुक्ति पा सकता है। इसके अतिरिक्त हिंदू धर्म में विभिन्न प्रकार के संस्कारों को व्यक्ति पारिवारिक जीवन में प्रवेश करके ही पूर्ण कर सकता है। नेक्स्ट है एक परिवार एवं एक घर की स्थापना करना, established one family and home. एक परिवार एवं एक घर का निर्माण करना भी विवाह का एक मुख्य एम है, उद्देश्य है। विवाह ही एक ऐसी संस्था है जो पारिवारिक जीवन में प्रवेश कराती है। प्रसिद्ध समाजशास्त्री में मैकाइवर एंड पेज ने कहा है इस संबंध विवाह के बारे में कि अधिकांश समाजों में स्त्री पुरुष दोनों के लिए घर की इच्छा, स्वयं द्वारा निर्मित रसोई युक्त एक घर की इच्छा विवाह का एक शक्तिशाली कारण है। अमेरिकन समाज मानवशास्त्री एंथ्रोपोलॉजिस्ट मर्डोक ने संसार में लगभग 250 जनजातीय समाजों का अध्ययन करके बताया कि विवाह के तीन मुख्य उद्देश्य। पहला, यौन इच्छाओं की पूर्ति करना। दूसरा, बच्चों का पालन पोषण एवं समाजीकरण करना। तीसरा, आर्थिक सहयोग करना और समाज में श्रम विभाजन की स्थापना करना। अगले वीडियो में rules of marriages in tribes अर्थात जनजातियों विवाह के नियम पे चर्चा करेंगे। धन्यवाद।